दोस्तों, क्रिप्टो इंडस्ट्री में जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए एक बिग इवेंट आने वाला है, यानी बिटकॉइन की हाल्विंग आने वाली है। बिटकॉइन की हाल्विंग चार सालों के बाद आती है और इस इवेंट में फ़ायदा क्या होता है लोगों का, वो ये कि जो बिटकॉइन की जो सप्लाई हर 10 मिनट में जो हो रही है उसकी आधी हो जाती। पूरे 24 घंटे की बात किया जाए, जहां पर 906 बिटकॉइन पूरे 24 घंटे में सप्लाई में हर दिन आ रहे हैं, हर दिन 24 बिटकॉइन आ रहे हैं, यानी हर 10 मिनट में 6.25 बिटकॉइन आ रहे हैं, वो आधे हो जाएंगे, यानी कि हर 24 घंटे में चार सौ तिरपन यानी 453 बिटकॉइन आएंगे। हर 10 मिनट में देखा जाए 3.125 यानी तकरीबन सवा तीन बिटकॉइन हर हर 10 मिनट में मार्केट में आएंगे। तो ये जो वो रेशियो है जो बिटकॉइन की अभी की जो करंट सप्लाई है उसको ठीक आधी कर रहा है। अब क्योंकि डिमांड बिटकॉइन की बढ़ चुकी है, बिटकॉइन का ईटीएफ अप्रूव हो चुका है, एल सल्वाडोर और पूरी दुनिया जहां ने बिटकॉइन का नाम बढ़ चुका है, तो यहाँ पर बिटकॉइन की जो डिमांड है वो धीरे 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 बढ़ रही है और क्योंकि प्राइस भी बढ़ रहा है, जैसे जैसे प्राइस बढ़ रहा है वैसे वैसे डिमांड बढ़ रही है। तो यहाँ पर इसका फ़ायदा उन लोगों को मिलता है जो बिटकॉइन के अर्ली होल्डर है, अर्ली जिन लोगों ने अडॉप्ट किया है, तो वहाँ पर उन लोगों को प्राइस अच्छा देखने को मिलता है, प्राइस बढ़ा हुआ देखने को मिलता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो डिटेल में जानते हैं क्या होता है हाल्विंग इवेंट और आपको क्या फ़ायदा मिल सकता है और एक्चुअल में इसमें क्या होता है, क्या चेंजेस होते हैं, क्या सारी डिटेल है, बिल्कुल मैथमेटिकली हम लोग डिटेल में जानते हैं। शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो बिटकॉइन की हाल्विंग को टेक्निकली और डिटेल में जानने के लिए थोड़ा सा टेक्निकल चले जाते हैं बिटकॉइन की ब्लॉकचेन में किस तरीके से ये काम करती है। दरअसल यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं बिटकॉइन का चार्ट हमारे सामने है और यहाँ पर ये जो स्क्रीन पर ये बॉक्स दिख रहे हैं ये बिटकॉइन के ब्लॉक्स को इंडिकेट किया गया है। आज के समय में, अभी जस्ट इस समय बिटकॉइन का जो ब्लॉक माइन हो रहा है वो आठ लाख छत्तीस हज़ार सात सौ सतहत्तर बिटकॉइन का जो ब्लॉक है वो माइन हो रहा है। और बिटकॉइन की हाल्विंग के समय जो ब्लॉक माइन हो रहा होगा वो आठ लाख चालीस हज़ार वाला होगा। तकरीबन अभी का देखा जाए तो बत्तीस सौ, तीन हज़ार दो सौ अप्रॉक्स, तीन हज़ार दो सौ समथिंग जो नंबर है उतने ब्लॉक्स बाकी हैं। और हर दस मिनट में एक ब्लॉक माइन हो रहा है, हर दस मिनट में। ट्रांजैक्शन स्पीड की बात किया जाए तो यहाँ पर 4.96 ट्रांजैक्शन स्पीड है। बिटकॉइन काफ़ी स्लो है, बहुत ज़्यादा स्लो नेटवर्क है बिटकॉइन का, क्योंकि ये फर्स्ट जनरेशन है। और यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन है उनको देखा जाए अगर हम तो हर एक सेकंड में ये सारे ट्रांजैक्शन हो रहे हैं और यही ट्रांजैक्शन मिलकर बनाते हैं एक ब्लॉक। और ये ब्लॉक जब एक ब्लॉक माइन हो जाता है तो उस समय जो माइनर्स होते हैं उनको जो रिवॉर्ड होता है उसमें मिलता है 6.25 बिटकॉइन आज की तारीख में मिल रहा है। अब ये जब तक हाल्विंग ये वाली नहीं हो जाती, हाल्विंग एक्सपेक्टेड है करीबन 19 अप्रैल के आसपास, अभी तकरीबन 21 दिन बचे हुए हैं हाल्विंग में, तो एक्सपेक्टेड है मतलब आठ लाख चालीस हज़ार वाला जो जो ब्लॉक है वो जब माइन हो जाएगा, यहाँ पर ये स्क्रीन पे आप देखिए हमारी, ये जो ये जो ब्लॉक चल रहा है, आप खुद चाहें तो देख सकते हैं, ये ब्लॉकचेन डॉट कॉम है, इस पर जाएँ तो आप खुद समझ सकते हैं कि बिटकॉइन की हाल्विंग कब होने वाली है। एग्जैक्ट लाइव सारी डिटेल आप खुद समझ सकते हैं। तो अभी जो ये ब्लॉक चल रहा है, यहीं पर एक ब्लॉक जब ये माइन होते होते जाएंगे तो आठ लाख चालीस हज़ार नंबर वाला जब ब्लॉक होगा तो उस समय को बिटकॉइन की हाल्विंग को माना जाएगा। उसके बाद जो पर ब्लॉक जो रिवॉर्ड अभी मिल रहा है उसका हाफ हो जाएगा, यानी three point one two five block का रिवॉर्ड हो जाएगा। और ये जो रिवॉर्ड है ये धीरे धीरे हर चार साल में कम होता जाएगा, क्योंकि जो सतोशी नाकामोटो है उन्होंने खुद ये सारी चीज़ें सेट की थी कि बिटकॉइन के एल्गोरिदम में ऐसी चीज़ें डाली थी कि बिटकॉइन का जो प्राइस है वो इन्फ्लेशनरी रहे, मतलब सप्लाई कम होगी तभी उसका प्राइस बढ़ेगा। इसकी सप्लाई जो है अगर देखा जाए तो यहाँ पर टोटल सप्लाई 21 मिलियन रखी गई और आज की तारीख में करीबन 19 मिलियन माइन हो चुके हैं। अगर डेटा की बात किया तो 2030 तक का लगभग लगभग 98 परसेंट Bitcoin market में होंगे, मतलब 2030 तक का 98 परसेंट। और आखिरी जो बिटकॉइन माइन होगा वो 2140 यानी two thousand one hundred forty years जब चल रहा होगा उस समय तो हम और आप शायद ना हो, नहीं होगी डेफिनेटली। तो मतलब उस समय लास्ट बिटकॉइन का रिवॉर्ड माइन हो रहा, मतलब लास्ट बिटकॉइन रिवॉर्ड में ब्लॉक के रूप में जो रिवॉर्ड मिलता है उसमें हो रहा। उसके बाद जो बिटकॉइन के नेटवर्क को सपोर्ट किया जाएगा वो, क्योंकि उस समय ट्रांजेक्शन स्पीड, ट्रांजेक्शन जो करते हैं उसमें जो फीस लगती है वो ही इतनी ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगी कि लोग उसी रिवॉर्ड से ही खुश रहेंगे। तो यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं बिटकॉइन की हाल्विंग की एक क्लॉक भी सामने लगी हुई है। और अगर हम इसके हिस्टोरिकल डेटा पर जाएं कि बिटकॉइन की हाल्विंग के बाद क्या हुआ, इससे पहले जब बिटकॉइन की हाल्विंग हुई, सबसे पहले बिटकॉइन 2009 में लॉन्च हुआ। उस समय जब फर्स्ट जब माइनिंग होती थी पर ब्लॉक, हर 10 मिनट में 50 बिटकॉइन माइन होते थे, हर 10 मिनट में 50। उसके बाद जो फर्स्ट जो हाल्विंग आई 2012 में आई, और फर्स्ट हाल्विंग का जो समय है वो नवंबर 28 था 2012। और उस समय पर हाल्विंग से ठीक पहले 50 बीटीसी पर ब्लॉक माइन होता था। हाल्विंग के बाद 50 बीटीसी पर ब्लॉक हो गया। और हाल्विंग के समय जो बिटकॉइन का प्राइस था, अब इससे प्राइस से आप ये एनालिसिस कर सकते हैं कि क्या प्राइस हो सकता है 2024 की जब हाल्विंग होगी। तो यहाँ पर उस समय था 12 और हाल्विंग के ठीक डेढ़ सौ दिन, तकरीबन पाँच महीने का समय है ये, यानी पाँच महीने के बाद तकरीबन टेन एक्स, मतलब ये तीन नंबर में उसका प्राइस हो गया। 2016 की हाल्विंग की बात किया जाए तो हाल्विंग से पहले 25 और हाल्विंग के बाद साढ़े बारह बिटकॉइन माइन होने लगे पर ब्लॉक। हाल्विंग के समय जो प्राइस था बिटकॉइन का वो छः सौ पचास डॉलर, छः सौ पचास डॉलर, सोचिए आज की तारीख में छः सौ पचास डॉलर में क्या मिलता है, बी एन बी मिल जाता है। और हाल्विंग के डेढ़ सौ दिन के बाद प्राइस था बी टी सी का सात सौ अट्ठावन, थोड़ा सा बड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा। 2020 की हाल्विंग के समय यहाँ पर हाल्विंग से पहले साढ़े बारह बिटकॉइन पर ब्लॉक और हाल्विंग के बाद six point two five bitcoin, सवा छः बिटकॉइन पर आ, पर ब्लॉक माइन हो रहे थे, जो कि अभी हो रहा है, अभी तक का आज की तारीख तक का यही चल रहा है। इसकी जो बिटकॉइन की हाल्विंग हुई थी उस समय बिटकॉइन का प्राइस था आठ हज़ार आठ सौ इक्कीस डॉलर। हाल्विंग के पाँच महीने के बाद बिटकॉइन का प्राइस दस हज़ार नौ सौ डॉलर और कुछ समय के बाद बिटकॉइन ऑल टाइम हाई भी टच किया था, यानी कि बिटकॉइन ऑल टाइम हाई sixty nine thousand के आसपास। और अभी अगर हम देखा जाए आज की तारीख में पर 9.23 मिनट पर पर ब्लॉक माइन हो रहा है। वो 10 मिनट लोग इसलिए बोलते हैं कि हाँ 9.23 मिनट थोड़ा सा बोलना टिपिकल होता है, इसलिए लोग रैंडमली बोल देते हैं 10 मिनट, लेकिन एग्जैक्टली जो टाइम है वो है 9.23 मिनट पर ब्लॉक के लिए अभी जो स्पीड चल रही है उस हिसाब से। तो इस हिसाब से देखा जाए तो तकरीबन 19 अप्रैल जो मंथ आ रहा है 2024 उसमें होगी यूटीसी बारह बजकर पैंतीस मिनट पर एक्सपेक्टेड है। अगर सब कुछ नॉर्मल रहा इसी तरीके जिस तरीके से चल रहा है तो इस समय भी हो सकती है। और फिर उसके बाद जो ये हाल्विंग हम लोग को देखने को मिलेगी 2028 में देखने को मिलेगी, फिर 32 में देखने को मिलेगी, फिर 36 में देखने को मिलेगी, फिर 40 में मिलेगी, फिर 44 में, और इस तरीके से तब तक चलती रहेगी जब तक हम लोग जीवित हैं। अब यहाँ पर एक सवाल लोगों के मन में ये आ रहा है कि बिटकॉइन की हाल्विंग के बाद प्राइस क्या हो सकता है। दरअसल यहाँ पर बिटकॉइन अभी ये समझिए कि पीक पर है, लेकिन इसकी डिमांड भी अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। जो BlackRock, Grayscale, micro Michael Saylor और एल सेल्वेडर और जो और इंस्टीट्यूशन और जो और रिटेल यूज़र हैं वो सारे मतलब जितनी पिछले थे उससे इस बार बढ़ चुके हैं, ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो बिटकॉइन की अवेयरनेस बहुत बढ़ चुकी है। हाँ, उसी के साथ साथ यहाँ पर रेगुलेशन भी सारी लगभग लगभग काफ़ी कंट्री में आ चुके हैं, कुछ में आ रहे हैं, कुछ में स्ट्रिक्टनेस है, कुछ में आ, पूरी तरीके से बैन है, बहुत सारी चीज़ें भी हुई हैं। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये भी कह सकते हैं कि हाँ, बिटकॉइन के हाल्विंग के बाद हो सकता है प्राइस को बढ़ने में थोड़ा समय लगे, लेकिन यहाँ पर चांसेस पूरे पूरे लगभग लगभग हैं। तो यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं ये पूरी पूरी डिपेंड है मार्केट पर, और मार्केट में जिस तरीके से न्यूज़ आती है, जिस हिसाब से अडॉप्शन होता है, जिस हिसाब से जो इथीरियम का ईटीएफ अप्रूवल वाली है वो भी न्यूज़ अगर एक्चुअल में आ जाती है ज़मीन पर मार्केट में, तो ये भी एक मेजर चेंजेस होगा पूरे मार्केट को मूव कराने में। तो ये जो चेंजेस हैं ये सारे अगर कंटिन्यू रहे तो बिटकॉइन हम लोग को हो सकता है एक लाख साठ हज़ार डॉलर या उससे थोड़ा और ऊपर देखने को मिले इस पूरे हाल्विंग के बाद जो बुल रन एक्चुअल में जो पीक होगा, जो टॉप होगा उसमें। और रही बात करेक्शन की, तो करेक्शन भी पॉसिबल है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। और इस हाल्विंग के बाद थोड़ा बहुत, क्योंकि मार्केट अभी प्री हाल्विंग बहुत ज़्यादा पंप हुई है, तो हो सकता है कुछ हम लोग को सरप्राइज़ भी देखने को मिले। सरप्राइज़ यही कि थोड़ा बहुत डंप, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं। लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर चांसेस चांसेस यही हैं कि हम लोगों को नए बैक टू बैक हर कुछ समय में और ई टी एच देखने को मिलेंगे, ऑल टाइम हाई देखने को मिलेंगे। तो ये हाल्विंग काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, पिछली बार जितनी भी हाल्विंग हुई उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। बाकी आपके मन में क्या चल रहा है इस हाल्विंग को लेकर, क्या आपको लगता है कि यहाँ पर हाल्विंग में प्राइस मतलब इस लगातार इसी तरह बढ़ता जाएगा या यहाँ पर कुछ छोटे मोटे करेक्शन भी देखने को मिलेंगे, कुछ सस्ते में क्रिप्टो भी खरीदने को मिलेगी, क्या कुछ आपके मन में वो मुझे बताइए। बाकी आ, जो मेरे मन में था वो सारा हमने बताया और ये आपका और हमारा डिस्कशन मिलकर वीडियो होती कंप्लीट। और आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, जिन लोगों को आपको लगता है कि हाल्विंग के बारे में डिटेल में जानना चाहिए, नहीं पता है, उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए, ताकि हाल्विंग के बारे में और ज़्यादा लोगों को समझ में आए, पता चले एक्चुअल में होती क्या, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी नहीं जानते कि हाल्विंग क्या होती है। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।